हेलो फ्रेंट कैसे हैं आप से मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है देखे फ्रेंट्स ये जैंट स्वेटर रिजाइन है इसमें में दो के मल्टिपल से फंदे लेने होते हैं देखे पहला फंदा में ऐसी उतार लेंगे और दो फंदे उल्टे दोफंदे सीधे दोफंदे उल्टे दोफंदे सीधे देखिए फ्रेंट्स इसी तरह से अम यह अपनी पूरी डूरो कम्पिरीट करेंगे। इस डेजाइन को बनाने के लिए हमें दोनिजाइन की मुलिटी से फंदे चाहिए होते हैं और एक एक फंदा साय के लिए एक्स्ट्रा पुरी रो हम इसी तरह से complete कर लेंगे देखे फरंट्स, डिजाइन की दूसरी रो दूसरी रो में हमें क्या करना है कि जो फंदे हमारे आगे हमने सीधे बुने हैं वो पीछे हमारे उल्टे हो जाएंगे और जो पीछे हमने जो आगे उल्टे बुने हैं वो पीछे सीधे हो जाएंगे तो जिस तरह से हमें फंदे दिखाई देंगे हम उसी तरह से फंदे बना लेंगे दो सीधे और दो उल्टे तो इस तरह के से हमें फंदो को बुनते हुए अपनी चार रो कम्प्रीट कर लेनी है दो रो उल्टी और दो रो सीधी तो चार रो कम्प्रीट करने के बाद पैटर्न शुरू होता है चार रो कम्प्रीट करने के बाद दिखाती हूँ आपको कैसे हमें डिजाइन बनाना है देखे फ्रेंट्स डिजाइन की पाँच भी रो है और हम तीन दो फंदे उल्टे बना लेंगे और दागे को हम आगे ही रखेंगे देखे इस तरीके से जब ये धागा हम आगे रखेंगे तो जाली डल जाएगी और ये जो धागा है ये हमें प्लट के पैसे इसके उपर से उतारना है और फिर से हम अपने धागे को आगे लेके आएगे और दोनों फंदों को पुटा बना देंगे दागा में आगे ही रखना है इस दागे को थोड़ा लूज रखना है और फिर से हम अपने उटे फंदे बना लेंगे देखिए थे हम आगे रखना है और लिए इस तरीके से दागा जो है में थोड़ा लूज रखना है तक आसानी से हम इसके उपर उतार सकें और देखिए फिर से दागा आगे करेंगे और ऐसे दोफंदे हम बना लेंगे फिर से दागा आगे रहेगा और इसी दोफंदे इस तरह से हम ये दागा इसके उपर से उतार देंगे देखे इस तरीके से इधागा जो है हमें ऐसे इसके उपर से उतार देना है और बुन लेना तो इसी तरीके से हम अपनी पूरी रूप कम्प्रीट कर देंगे देखे फ्रेंस डिजाइन की छटी रूप है अब हम उल्टे फंदों को उल्टा बुन लेंगे और सीधे फंदों को हमें सीधा बुनना है इस तरह से दो फंदे उल्टे और दो फंदे सीधे बुनने हैं हमारे डिजाइन की छटी रूप है फ्रेंगे देखे इस तरीके से ही हम अपनी पूरी सलाई को कम्प्लीट कर लेंगे यह हमारी छटी रो है देखी फ्रेंड्स अब हमें यह सात्वी और आठवी सलाई को हम इसी तरीके से बना लेंगे दो फंदे उल्टे और सीधे फंदों के उपर सीधे दो सलाई हम इसी तरह से कम्प्लीट कर लेंगे जन्ट स्वेटर में यह डिजाइन बहुत सुंदर लगता है लेडीज कार्डियन में भी डाल सकते हैं और बच्चों के स्वेटर में भी मफलर में भी यह बहुत ही सुंदर निटिंग पैटरन है देकिए फ्रेंट्स डिजाइन की नवी सलाई तो हम यहां पर पैटरन को चेंज करने हैं देखे जो हमारे उल्टे खंदे हैं उन पर हम दो सीधे खंदे बना लेंगे और जो हमारे सीधे फंदे हैं उन पर हम उल्टे फंदे बना लेंगे देखिए इस पैटरनों को हमें इस तरीके से चेंज करना है सीधे फंदों के उपर हम दो उल्टे फंदे बना लेंगे और पर दो सीधे फंदे बना लेंगे इस तरीके से हमें चार सलाई कम्प्रीट कर लेनी है, बनाते वे, यह आठ फंदो का ही, आठ सलाई का डिजाइन है, चार सलाई हम प्रोसीजर करने से पहले, जो हम डिजाइन इसमें डालते हैं, उससे पहले बनाते हैं, और चार सलाई उसके बाद बनाते हैं, तो इस तरीके से हमें, अब यह चार सलाई कम्प्रीट कर लेनी हैं, जो हमें इसको डिजाइन को पलपना है, उल्टे के उपर सीधा और सीदे के उपर पूट देखी ये मेरी पहली सलाई है हम मैं तीन सलाई कम्प्लीट कर लूँगी और फिर आपको दिखाती हूँ कैसे बनाते हैं इसे देखिए फ्रेंट्स हमने चार रो कम्प्लीट कर ली है डिजैन डालने के बाद जब से रिशान पल्टा है चार रो हमें डिजाइन इस डिजैन को बनाने से पहले बनानी है तो यह आठ रो का डिजाइन कम्प्लीट हो जाता है अब देखिए अब फिर से हमने जो डिजाइन को लट दिया है इस तरह से सीधे के ओपर उल्टा अब देखे दागा हम पीछे करेंगे हमारे स्टार्टिंग में ही डिजाइन डालेगा फिर देखे इस तरह से हम दागे को लूज रखते हुए जैसे हमने पहले इस पैटरन को बनाया था तो जो यह दागा है यह हम यह से इस तरह से पलटते हुए डिजाइन को बना लेंगे और कि उससे हम उल्टेपन देखे बना लेंगे और देखे दागे को में आगे ही रखना है जिस तरह से हमने पहले किया था उसी तरह से हमने से ब आतते होई डिजाइन को पुरा करेंगे और इस तरह इस जाली वाला पंदा है इसके उपर से हम उतादेंगे तो देखी इस तरह से हमारा इस डिजाइन पलट जाएगा देखी फ्रेंट्स डिजाइन बनने के बाद कुछ इस तरह से दिखता है so तो फ्रेंट्स कैसी लगी आज आपको वीडियो और कैसे लगा डिजाइन कोमेंट बोक्स में जो बताना फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार